Choreography होती है, जो डांस होता है, वो कट कट करके होता है।
करेक्ट।
मान लीजिए कि हम एक एक्टर को जानते हैं कि भाई इसको डांस आता नहीं, लेकिन वो बराबर सात मिनट तक या छह मिनट तक पर्दे पर डांस करता हुआ नजर आता है।
कर रहा है, हाँ, हाँ।
आप थोड़ा सा समझाएँगे कि एक्चुअली जो फिल्मी Choreography होती है, फिल्मी डांस जब शूट होता है तो उसका जो प्रोसीजर होता है, उसकी जो टेक्निक होती है, वो किस तरह से कट कट करके जाती है।
करेक्ट। तो देख लीजिए, समझ लीजिए आपने एक गाना सुन रहे हैं, गाने में बीट्स होती हैं, ओके, एक, एक ताल होता है, एक दो तीन चार, ओके, एक दो तीन चार, वो बीट होता है, रिदम होता है, ताल होता है। जब हम लोग सेट करते हैं तो हम हर बीट को कोरियोग्राफ करना पड़ता है, चाहे वो एकदम शुरू में अगर सिर्फ फ्लूट बज रहा है तो वो भी हमारे लिए Choreography होनी चाहिए, क्या हो रहा है उस पर वो भी सेट करना पड़ता है। तो जब हम शूट करते हैं तो हम पिक्चराइज करते हैं कि ये चार बीट पे हम ये वाला स्टेप करेंगे। अब ये है कि चाहे आर्टिस्ट अच्छा डांस करे या ना करे, लेकिन जो फिल्म का जो, अ, माध्यम है उसमें हम बहुत ग्लैमराइज करना चाहते हैं। तो हम क्या करते हैं कि एक एंगल से चार काउंट लिया, दूसरे एंगल से क्लोजअप मारा, वही चीज, फिर तीसरे एंगल से मूविंग ट्रॉली शॉट लगा दिया। तो जनरली क्या होता है, आर्टिस्ट को सहूलियत मिल जाती है या कन्वीनियंस हो जाता है कि वो सिर्फ चार स्टेप करें या आठ स्टेप करें और फिर उसके बाद वो रुक जाते हैं, क्योंकि उनको पता है उसके बाद कट लगने वाला है, क्योंकि एक दूसरा कट आएगा। मान लो कि आपने 16 काउंट का भी Choreography रख दिया। अनफॉर्चुनेटली मैं कहना चाहूँगा, हमारे अभी जो प्रथा चली आ रही है 20 साल से कि हम बहुत ही, अम, हमारे पास ठहराव नहीं है, हमको सब कुछ ना, अच्छा दो काउंट ऐसा आ गया, आर्टिस्ट ने पूरा शॉट दिया है डांस का, लेकिन नहीं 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 ये नहीं जम रहा है, अभी थोड़ा कट करके ये लगाएँगे, आप कट करके वो एंगल लगाएँगे। लेकिन एक आर्टिस्ट अगर अच्छा आर्टिस्ट हो, जैसे माधुरी जी हो या ऋतिक हो या गोविंदा जी हो, उनको आपको कट करने की जरूरत नहीं है, वो इतना अच्छे तरह से परफॉर्म कर रहे हैं कि वो एक एंगल से भी बनता है वो शॉट, जरूरी नहीं।
हम्म।
लेकिन नहीं, आज की पीढ़ी में सब फट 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 फट, तो एडिटर ज्यादा नाचता है <laughs> क्योंकि जबरदस्ती के फट फट कट, और फिर वो झामे जो आते हैं, सॉरी फॉर द लैंग्वेज, लेकिन वो ना, वो एकदम जूम इन करके झामे जक जक, फिर वो blow dryer, unnecessary blow dryer, हर गाना सेम टू सेम लगने लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा काम भी हो रहा है इंडस्ट्री में, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं यही जरूर कहूँगा कि एक मोनोटोनस चीजें होने लगती है। अगर वो एक चीज अच्छी भी है तो वही चीज को, अच्छी चीज को तीस गाने में आप देख सकते हैं कि वो सेम टू सेम वही फॉर्मेट वही चीज दिख रही है, इनोवेशन नहीं होता। अगर एक चीज सक्सेस हो जाती है हमारी इंडस्ट्री में तो फिर सभी लोग बोलते हैं कि अच्छा वैसा ही गाना करो और इसको भी डुप्लीकेट बनाओ, सिर्फ गाने के लफ्ज और आर्टिस्ट बदल रहे हैं लेकिन ट्रीटमेंट वही का वही है।
हम्म।
सो वही ट्रीटमेंट है कि गाने को फटफट काटो, फिर यू नो झामे करो, फिर क्लोजअप लो, फिर स्टेडी कैम लगाओ। Like I feel master ji, जैसे गणेश मास्टर जी, और दूसरे हैं मास्टर जी जो यू नो, uh, अभी इस दुनिया में नहीं रही सरोज जी। उनका जो स्टाइल ऑफ़ ट्रीटमेंट था, लंबे लंबे कट्स, आई थिंक दैट वो सिनेमा वापस आना चाहिए। एंड कुछ कोरियोग्राफर्स कर रहे हैं कुछ हद तक, और आर्टिस्ट को भी पता चल गया है कि now we should also not keep such shortcuts. तो फ़िल्म की बात करें तो बहुत लोग जो अच्छे डांसर नहीं हैं उनको भी हम अच्छा दिखा सकते हैं, क्योंकि अगर आपकी बॉडी लैंग्वेज गलत है, ओके, तो मैं सिर्फ़ आपका क्लोजअप ले लूँगा। मैं आपको बोलूँगा कि आप आँखों से खेल लीजिए, आपकी बॉडी लैंग्वेज एकदम सही नहीं है, आप बहुत ही ऑड लग रही हैं। कुछ कुछ हैं एक्ट्रेस जिनको डांस नहीं आता और वो मॉडल्स हैं, लंबी हैं, उन्होंने कभी सीखा नहीं है, लेकिन अभी उनको करना पड़ रहा है, तो वो ज़बरदस्ती करते हैं, वो सीख लेते हैं, लगता है वो बहुत स्ट्रेस में डांस कर रहे हैं, वो मज़े नहीं ले रहे हैं। कुछ कुछ हैं, ज़्यादा नहीं है। आजकल के सभी जो पीढ़ी के जो आर्टिस्ट हैं वो सब ना सीख कर आते हैं, बट कुछ दो तीन ऐसे रहे हैं मेरे लाइफ में भी कि मुझे लगा कि उनका फुल बॉडी शॉट नहीं लूँगा, और अगर लूँगा तो वाइड लूँगा, भर भर के डांसर, ताकि वो जो गलतियाँ हैं छिप जाएँ, और उनको सिर्फ़ चार या पाँच या आठ काउंट का डांस सिखा के बंद करा दूँगा, क्योंकि उनकी एनर्जी कम होने लगती है या वो याद करने लगता है कि नेक्स्ट क्या है, और वो चेहरे पे दिखने लगता है। तो इसलिए हम लोग कट कट करके लेते हैं, लेकिन ऑडियंस को पता नहीं चलता कि ये कटा हुआ है, उनको लगता है कि ये लगातार निरंतर रूप से चला आ रहा है।
तो दोस्तों आप समझ गए ये जो कटकट की दुनिया है किस तरह से आपके सामने बट बट के आती है। <laughs> बहरहाल ये एक चीज़ बहुत टेक्निकल थी।
हाँ।
ध्यान से जो श्रोता इस प्रोग्राम को सुन रहे होंगे, ज़ाहिर सी बात है जिनका डांस से बहुत लगाव होगा, उन्होंने बड़े ध्यान से इसे सुना होगा।
<laughs>
अब आगे बढ़ते हैं और आपकी उस दुनिया में आते हैं जो आजकल आपको घेरे हुए, या ये कह लें कि जिस दुनिया में आजकल आप मदमस्त हैं अपने नशे में, टीवी की दुनिया।
हाँ। हाँ।
तो ये टीवी की दुनिया में अब जहाँ तक मुझे ध्यान आता है कि मैं भी काफ़ी समय से देख रहा हूँ, मुझे लगता है जब से शुरू हुई है ये दुनिया, रियलिटी शोज़ का जमाना जब से शुरू हुआ है, चाहे वो Dancing shows हों या सिंगिंग शोज़ हों, गाने तो विविध भारती के ही बजते हैं।
हाँ। करेक्ट। करेक्ट, बहुत सारे गाने। एक जो अभी जिसके एटलीस्ट 10 मिलियन 20 मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं, वो गाना भी पुराना गाना है जो मैंने नोरा के साथ किया, वो ज़्यादा हिट हुआ है।
हाँ।
बहरहाल मतलब अभी जो अभी जब हम बात कर रहे हैं तो एटलीस्ट 20 मिलियन व्यूज़ हो चुके हैं।
कौन सा?
भीगी भीगी रातों में ऐसी बरसातों में कैसा लगता है, वो वाला गाना।
अजनबी।
हाँ, अजनबी, वही गाना लेकिन मॉडर्न स्टाइल में। आज की तारीख में डांस बहुत आगे बढ़ चुका है, तो लोगों को ये मजा आता है कि एक पुराना गाना और फिर मॉडर्न Choreography, उसका एक अलग ही मजा।